मैं रहुसा सेशी में करा हूँ और यहां पर एक युवक बाइक सवार पेड़ किरने से थाना रहुसा चेते लाके में जख्मी वहा और किसी आटोचालक ने एक मनवता दिखाई और उसको यहां पर लाकर भारती कराया लेकिन मामला बताया जा रहा है निवासी थाना थान गा सब्सक्राइब करें जख्मी और किसी की मदद आटो जिसने एक फरिष्टा बनकर उपरा और आटो के द्वारा उसको यहां पर लाया गया है और जख्मी हालत में मामला निवासी थाना थान गाउं का है लेकिन पूरी बात करते हैं डाक्टर से और इसके पहले हम आपको दि सब्सक्राइब क्या हालात है रहने वाला कहा है रहने वाला है कुमार नगर्ट धनुवा नगर्ट फियस्थान जैसा कि डॉक्टर साहब खुद थोड़ा तो कि वह बोल नहीं पा रहा है जख्मी हालत में तो समझ नहीं पाए हलंकि हमारे वीडियो में आप देखेंगे पीडि से हमने जख्मी से बात कि है पूरी अस्थाईए पता और सथ दिमाग से उसने पता ए तो अब उसक काला थीख है और एफर तो नहीं है यदि इथा चिहरा जै पिछेड़ा जिसने भी लाए उसने एक मानवता और इंशानियत का चेहरा दिखाया आटो चलक ने और रेवसा से चितिक पहुंचाया उसके बाद में डक्टर सुनीन ने और उनके साथ में जो यहां इस्टाप है उसने मानवता दिखाई उसका इलाज पानी किया हाला ठीक है और यह कहां जा रहा था यह जो है ब अब कहीं रिफर उफर तो नहीं है इसके घरवालों को पता है नंबर कोई मिला है उसका तोचना मिल दे गई अभी नहीं पूछा जा रहा हूं और हमारे चैनल के सामने आप देख रहे हैं कि रेवसा सेची की तस्वीर देख रही है टूटी फूटी आवाज में जानकारी मामला थाना रहुसा छेत्र में एक पेंड गिरने से इवक जख्मी हुआ है उसको रहुसा से चलाया गया है ले चलते हैं आपको उस जख्मी से मिलाते हैं जो पेंड से जख्मी हुआ है गिरने से और डक्टर से मिलाते हैं क्या हालात है इस रोम में है यह यहां पर यवक है पूरी तरीके से जो पेंड किने से जक्मिया और इसका टीटमेंट यहां पर चल ला है बात करते हैं क्या नाम है वो राम नाथ पिता जी का अच्छा कहां घर है आपका दस्यानेगर कमार पर्हा कुमार पर्हा किमार पर्हा दस्यान अगर इस तहना को लगता है न फान घां कहां गया थे आप आपको ने देखा यह रामनात है और पिताजी का नाम नन्हु है और दसवांत नगर कुमारन पुरवाद थानगाउं का मामला है और इनको कहें से लाया गया है आटो से आए एक कहां पर उसे लाया गया है वाटोला अच्छा अच्छा मोटरसाइकल से थे मोटरसाइकल से थे कौन लोग हो कौन बरादरी हो निशाद